इस वीडियो में icai का इंपॉर्टेंट ANNOUNCEMENT बताएंगे CA exam May 23 स्टूडेंट्स के लिए। सबसे पहले जान लेते हैं इस वीडियो में कौन-कौन से टॉपिक पे बात करेंगे। इंपॉर्टेंट icai का ANNOUNCEMENT बताएंगे जो कि CA intermediate and ca final May 23 students के लिए होगा। क्वेश्चन पेपर में कोई भी मिस्टेक है इस टॉपिक पे बात करेंगे, ग्रेस मार्क्स से रिलेटेड बात करेंगे और किस फॉर्मेट में icai को सेंड करना ये भी बताएंगे। टेलीग्राम चैनल पे मैं वो फॉर्मेट शेयर करने वाला हूँ। तो icai का ऑफिशियल ANNOUNCEMENT देखने के लिए सबसे पहले icai के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। और हाँ, इस वीडियो का रिक्वेस्ट सीए स्टूडेंट्स ही बोले थे कि एक बार फिर से अपडेट कर दीजिए थोड़ा सा डिटेल में। बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्जाम में बिजी थे तो जिसके कारण से वो इस अपडेट को देख नहीं पाए। ANNOUNCEMENT देखने के लिए आपको icai के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं icai के ऑफिशियल वेबसाइट पे। बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा ये ANNOUNCEMENT 2 मई 2023 के डेट में आया था। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे उनको नहीं पता है। CA intermediate and ca final के स्टूडेंट्स ध्यान से सुन लेना, आप लोगों का एग्जाम खत्म हो चुका है CA intermediate and ca final का। आपके एग्जाम के क्वेश्चन पेपर में किसी भी टाइप का मिस्टेक होगा देन आप लोग डिटेल में icai को मेल कर सकते हो या नहीं तो स्पीड पोस्ट कर सकते हो इसी एड्रेस पे जो कि आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। अगर icai अपने क्वेश्चन पेपर में कुछ भी मिस्टेक करते हैं तो स्टूडेंट्स को ग्रेस मार्क्स दिया जाता है इसके बदले में। बट प्रॉब्लम यह है कि क्वेश्चन पेपर में मिस्टेक होना चाहिए और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स मेल करेंगे तो होता है। अब क्या करना है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि CA intermediate and ca final exam में किसी भी क्वेश्चन पेपर में कोई भी मिस्टेक होगा तो आप लोग स्पीड पोस्ट के बजाय कि मेल कर सकते हो डिटेल में। एक और स्टूडेंट्स के मन में डाउट आता है, स्टूडेंट्स को लगता है कि क्वेश्चन पेपर में एरर है बट एक्चुअल में एरर नहीं होता, तो क्या इससे रिजल्ट पे इंपैक्ट पड़ता है? कुछ भी इंपैक्ट नहीं पड़ता है। और हाँ, मेल करने या स्पीड पोस्ट करने का आखिरी डेट 23 मई 2023 है, इससे पहले ही करना पड़ेगा। मेल कर रहे हो या स्पीड पोस्ट कर रहे हो, अपना name, registration number, roll number, email ID और मोबाइल नंबर जरूर प्रोवाइड करोगे तभी वैलिड माना जाएगा। तो प्लीज स्टूडेंट्स जरूर मेल करें अगर आपको ऐसा लगता है। कुछ ca final के स्टूडेंट्स मुझे मैसेज करके बोल रहे थे कि एसएफएम पेपर में कुछ मिस्टेक है, टाइपिंग एरर है, तो आप लोग चाहो तो इसको बारे में भी डिटेल में मेल कर सकते हो। यहाँ पे बी एन सी नहीं होना चाहिए, Y N Z typing mistake है यहाँ पे। अब मान लेते हैं ये एरर आ गया, तो इसको किस फॉर्मेट में आप लोग मेल करोगे? सीए इंटरमीडिएट का स्टूडेंट सीए इंटरमीडिएट लिखेंगे, ca final का स्टूडेंट ca final लिखेंगे। यही फॉर्मेट में आप लोग चाहो तो मेल कर सकते हो, या कोई जरूरी नहीं इसी फॉर्मेट में आप लोग खुद का भी फॉर्मेट बना करके मेल कर सकते हो। जो भी पेपर में जो भी क्वेश्चन नंबर में एरर रखता है तो उसके बारे में डिटेल में आप लोग लिख दो और लास्ट में अपना registration number, name, roll number, email ID, mobile number जरूर प्रोवाइड कीजिएगा और डिटेल में आप लोग मेल करें। तो ऐसा भी लग रहा होगा कि आपके हिसाब से कोई भी क्वेश्चन पेपर में एरर या कुछ भी टाइप का मिस्टेक नहीं था, तो आप सारे स्टूडेंट्स इस ANNOUNCEMENT को स्किप कर सकते हो। कंपलसरी नहीं है, अगर आपको लग रहा है देन ही मेल करें। और ca final के स्टूडेंट्स जरूर आप लोग एसएफएम पेपर में देख लीजिएगा एक बार और मेल जरूर कर दीजिएगा। बाकी ये पीडीएफ का फॉर्मेट मैं charteredstudies का टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर रहा हूँ, आप लोग चाहो तो इससे हेल्प लेकर के मेल कर सकते हो यही फॉर्मेट के हिसाब से। अनअकैडमी पे CA Foundation June 23 स्टूडेंट्स के लिए फेस टू फेस मैराथन हो रहा है कोलकाता में, जो कि 27 और 28 मई को हो रहा है। दिल्ली में हो रहा है 30 और 31 मई को, और इंदौर में हो रहा है 3 और 4 जून को 9 A M to 7 P M तक। लिमिटेड सीट है, सीट को जल्द से जल्द बुक कर लीजिए। गूगल फॉर्म का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, इसको अटेंड करना बिल्कुल फ्री है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको डिटेल एड्रेस मिल जाएगा कोलकाता, दिल्ली और इंदौर का। प्लीज सारे CA Foundation का स्टूडेंट्स जरूर इस मैराथन में अटेंड करना, अगर आप कोलकाता, दिल्ली या इंदौर से होंगे तो। तब तक सारे स्टूडेंट्स सीट को बुक कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।